बचो अब हम स्टार्ट करेंगे अपनी exercise 1.2 चैप्टर हमारे पास number systems तो देखिए सबसे पहला question है हमारे पास कि state whether the following statements are true or false and justify your answer वही पढ़के बताओ जो statement है वो true है या false है जो भी आपके पास answer है true या false उसको अपको justify करना है मतलब साबित करना है ठीक है चलिए first statement की every irrational number is a real number क्या सारे के सारे जो irrational number है वो हमारे real number होते हैं तो आप क्यों मैं पहले एक diagram बना दूँ जिसने वीडियो के topics देख्यों तो बड़ी अच्छी बात है देखिए हमने क्या देखा था कि हमारे पास real numbers हमने निकाले थे ठीक है तो हमने real number के अंदर दो चीज़े देखी थी कि हमने अपने numbers को दो चीजों में divide कर दिया एक होता है हमारे पास rational numbers ओके एंड दूसरी क्या थी बच्चों हमारे पास जो दूसरा में find क्या था वो था irrational numbers ये दो चीज़े निकाली थी ठीक है तो अब ये बताओ कि क्या सारे के सारे irrational numbers हमारे real number होते हैं वह हमने क्या देखा कि real number के अंदर दो चीज़े आते हैं या तो rational numbers and irrational numbers इन सब को उठाओ गए तो वो real number बन जाते हैं ठीक है जी अब ये क्या सारे के सारे irrational numbers वो क्या कहता है कि सारे के सारे irrational number is a real number क्या वो real number होंगे तो एक चीज़ सोचो सारे के सारे yes क्यों क्योंकि ये चीज़ क्या है जितने भी अब irrational number लिखोगे वो सारे के सारे क्या होंगे हमारे real number होंगे ही होंगे ठीक है जी क्यों नहीं होंगे ज क्या देखा था कि हमारे पास वो नंबर जो कि क्या हो non terminating हो and साथ ही साथ क्या हो non repeating हो यही चीज थी या जो perfect square root ना हो perfect cube root ना हो या πाई हो ठीक है πाई वाला भी वो सारे सारे क्या थे irrational नंबर उसको हमने क्या का वो हमारे real number भी है, तो सारे के सारे irrational number हमारे बच्चों क्या होंगे, हमारे real number होंगे ही होंगे, तो यहां पर हमारे पास क्या answer आएगा, true, ओके, अब next देखते हैं बच्चों के अंदर, every point on the number line is the form of under root m, where m is a natural number, ठीक है, एंडर्स में आगे भी था, शायद में लिखना भूल गया, नहीं, इतना ही था, अब देखें, यह क्या कहता है, कि आपके पास एक number line है, मान लो, ठीक है, second वाला पार्ट बता रहूं मैं आपको, solution में, देखो, वो कहता है, कि आपके पास एक line है, number line है, तो वह कहता है, कि इसके अंदर, जो भी point होंगे, सारे के सारे जो भी point है, क्या उनको हम under root M की form में represent कर सकते हैं, और जहां पर M क्या है, natural number, natural number के अंदर पहली चीज़ क्या आती है, 1 से start होते है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह से आता है, पहली चीज़ देखो, हमारे पास number line में 0 आएगा, आएगा, अब यह बताओ, under root of 0, क्या होता है, 0, बच नैचरल number के अंदर तो हमारे पास 0 नहीं आता, तो कैसे कह सकते हो, कि यह होगा, नहीं होता, दूसरी चीज़ सोचो, चलो भी इस चीज़ को छोड़ो, हमारे पास बच्चों क्या आती है, number line यहाँ पर minus में भी तो आती है, अगर हम बनाएं तो, ठीक है, और यहाँ पर क्या होती है, 1, 2, 3, अब यह बताओ, 1, 2, 3 को तो चलो हम under root, 1, 2, 3, इन से करके निकाल सकते हैं, यह तो आते हैं, ठीक है, बट जब बात आती है कि number line के उपर minus में आता है, तो क्या आप इसको ऐसे भी represent कर सकते हो, इसकी क्या value हो है आपके पास अभी, नहीं है ना कुछ, तो हम क्या कहेंगे कि सारे के सारे जो भी हमारे पास होते हैं, वो root M की form में नहीं हो सकते, जहांपे आप M कह रहे हो, नेच्रल नमबर हो, तो यह क्या हो जाएगा बच्चो, false, ओके, चलो आगे, देखे, लास्ट आपके पास कि every real number, every real number इसे irrational number, क्या सारे के सारे जितने भी real numbers है, वो हमारे irrational number होंगे होंगे, तो सारे के सारे real number हमारे irrational number होंगे, नहीं, हमने तो real number को दो पाइप में डिवाइड किया, rational numbers and irrational numbers, तो क्या वो irrational numbers, जो जो जी निकिए irrational number ही हो सारे के सारे, it can be rational numbers, तो यहाँ पर क्या हैगा, false, ओके, तो आपको इस तरीके से इनके answers निकालने है, कोई भी doubt हो, तो आपको पहले क्या करना है, जितने भी मैंने topic करवाएं पहले उसको देखो, वहाँ से चीजों को समझो, तभी आप इनके answer देपाऊगे, ठीक है, एंड़ वीडियो अच्छी लगे, तो like and share करके जाएगा, ठीक है जी, thank you,